इन दिनों लगातार हो रही चोरी की घटनाओं से वेवसाय करने वाले दुकांदार काफी दहसत में हैं अग्याद चोरों ने एक ही रात में तीन दुकानों का सटर का तला तोड़कर नगल एवं महेंगे समानों की चोरी कर ली अपने अपनी दुकाने जब खोलने पहुंचे तो देखा कि दुकान के सटर का तला टूटा हुआ है। इसके बाद अस्थाने थाना को ततकाल इसकी सुचना दी गई। बताया जा रहे कि राधार इस्ट्रिपीटर से करीब 40,000 की चोरी की गई है। चोरों ने स्टर फैसन के सत्यराज की राना इस्टोर में भी चोरी की घटना को अंजाम दिया है। सभी पिडित दुकानदारों ने अस्थाने थाना में लिखीत शिकायत की है। इस तरह लगातार हो रही चोरी घटनाओं से दुकानदार काफी दहशत में हैं। थाना से महज पचास गज की दूरी पर इस तरह की चोरी घटनाओं को चोर अंजाम दे रहे हैं इसके बावजूत पुलीस कोई ठोस कदम नहीं उठा पा रही है इसलिए दुकांदारों में काफी देहसत का माहूल है और ऐसा ही आलम रहा तो वे लोग आंदलन करने को मजबूर होंगे सही में सुटा हुआ था हमारे पास तीन घटना हो चुका तीन वार ताला कुटा है इसलिए कोई सर्कार के तरफ से कोई रिस्पोंस नहीं मिला कोई मदद नहीं मिला इसलिए हम लोग सटर्फोन करके देखे क्या सब चूड़ी हुआ है इसलिए करने कोई सब्सक्राइब कोई रिस्पोंस है अच्छा कहा जाता है कि यहां बगल में नाका है प्रफॉज में नाका है नाकावला को बोलता है कि हम लोग चार-पांच बेकती है कहां हम पहरा करेंगे लप्रवाही है, कोई देखभाल नहीं हो रहा है, पहले भी कोई घटना हो चुका है, मेरा ही दुकान में, हमारे दुकान का सटर टूटा हूँ, कैसे पता चला है, यह पांच बजे सुबह हमको फोन किया गया है, यहां से कि आपका सटर आधा एक तरफ से आधा उठा हुआ, एक तरफ से कम उठा हो, हम आये दुकान तब जब तक कुछ करेगा नहीं, जब तक किसी खुलेगा, परसासन के तरफ से एक गंडा के बाद शार्गोप, पुलीस आये हैं, खाना परवारी अभी आहीं नहीं रहें भी तक, बोलने आ रहें, आ रहें, एक गंडा हो, दो होने जा रहें, उनलों का कोई रिस्पोंस ही नहीं है, नाका यहां से पचास कलदूरी पर है, और आए दिन यहां घटना घटती है, इसमें किसी दुकान में होती ही रहती है, नाका वाले बलते हैं कि बारिस में कहां पहड़ा करें हैं, यह सरकार बताएगी कि बारिस में प झालो कि दुकान। झालो कि दुकान।